दालों के रिकॉर्ड आयात के बीच एक और चिंता बढ़ाने वाला आंकड़ा सामने आया है, जिससे इसकी महंगाई और बढ़ सकती है। घरेलू मांग को पूरा करने के लिए आयात पर निर्भरता और बढ़ जाएगी। दलहन के मामले में आत्मनिर्भर होने का नारा लगाते लगाते ऐसा लगता है कि फिलहाल हमें आयात निर्भर देश ही रहना होगा। इसकी वजह भी है क्योंकि न सिर्फ खरीफ सीजन में दलहन फसलों की बुवाई बहुत कम हुई थी, बल्कि रबी सीजन में तो उससे भी अधिक निराश करने वाले हालात दिख रहे हैं। वर्तमान रबी फसल सीजन में पिछले सीजन के मुकाबले दलहन फसलों की बुवाई में भारी कमी दर्ज की गई है। पिछले सीजन के मुकाबले इसका एरिया इस बार दस दशमलव सात दो लाख हेक्टेयर कम हो गया है। कृषि मंत्रालय ने उनतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को फसलों की बुवाई के संबंध में जो आंकड़ा दिया है, वो दालों को लेकर सरकार और उपभोक्ताओं की चिंता में इजाफा करने वाला है। यही नहीं, दो हज़ार तेईस के खरीफ सीजन में भी दलहन फसलों का एरिया दो हज़ार बाईस के मुकाबले पाँच दशमलव चार एक लाख हेक्टेयर कम था। साल दो हज़ार तेईस में उनतीस दिसंबर तक सिर्फ एक सौ बयालीस दशमलव चार नौ लाख हेक्टेयर में दलहन फसलों की बुवाई हुई है, जबकि इसी अवधि में दो हज़ार बाईस के दौरान इसका एरिया एक सौ तिरपन दशमलव दो दो लाख हेक्टेयर था। चने की खेती में सबसे ज्यादा आठ दशमलव सात पाँच लाख हेक्टेयर की कमी दर्ज की गई है। इस साल अब तक सत्तानवे दशमलव शून्य पाँच लाख हेक्टेयर में ही चने की बुवाई हुई है। मूंग का रकबा पिछले सीजन यानी दो हज़ार बाईस के मुकाबले एक दशमलव एक दो लाख हेक्टेयर तो उड़द का रकबा शून्य दशमलव नौ नौ हेक्टेयर कम हो गया है। साल दो हज़ार तेईस के खरीफ सीजन में दलहन फसलों का एरिया पाँच दशमलव चार एक लाख हेक्टेयर कम हो गया था, जिसका असर अभी दिखना बाकी है। साल दो हज़ार तेईस में उनतीस सितंबर को खरीफ सीजन की बुवाई के जो फाइनल आंकड़े आए थे, उसके अनुसार सिर्फ एक सौ तेईस दशमलव पाँच सात लाख हेक्टेयर में ही दलहन फसलों की बुवाई हुई थी, जबकि साल दो हज़ार बाईस की इसी अवधि के दौरान इसका एक सौ अट्ठाईस दशमलव नौ आठ लाख हेक्टेयर एरिया था। अरहर और मूंग की बुवाई में सबसे ज्यादा कमी दर्ज की गई थी। दोनों सीजन में दलहन फसलों की बुवाई में कमी का असर आने वाले दिनों में दिखाई देगा। चालू वित्त वर्ष में दलहन आयात में बढ़ोतरी हो सकती है। उसके आगे भी ऐसी ही स्थिति कायम रहेगी। बाजार के जानकारों के अनुसार वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस से चौबीस में दलहन आयात तीस लाख मीट्रिक टन तक पहुंच सकता है, जो पिछले वित्त वर्ष के तेईस लाख टन से लगभग काफी अधिक होगा। लेकिन अब जिस तरह से रबी सीजन की फसलों का रकबा बढ़ रहा है, उसे देखते हुए ऐसा लग रहा है वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस से पच्चीस में अब तक रिकॉर्ड दलहन आयात होगा। कम बुवाई और बढ़ती मांग के बीच सरकार के पास आयात निर्भर होने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। आयात बढ़ रहा है तो घरेलू बाजार में दालों का दाम भी बढ़ रहा है। बढ़ते दाम पर लगाम लगाने के लिए केंद्र सरकार ने अरहर और उड़द दाल के मुक्त आयात को एक साल और बढ़ाकर इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक कर दिया है।
अगर उत्पादन की बात करें तो भारत में दलहन उत्पादन में दुनिया का नंबर वन देश है, जो वैश्विक उत्पादन में पच्चीस फीसदी की हिस्सेदारी रखता है। लेकिन दूसरी ओर विश्व की सत्ताईस फीसदी दालों की खपत भी भारत करता है, इसलिए हम आयातक भी हैं। अरहर दाल का दाम पिछले एक साल में ही चौवन रुपये प्रति किलो बढ़ गया है। उपभोक्ता मामले विभाग के price मॉनिटरिंग डिवीजन के अनुसार दो जनवरी दो हज़ार तेईस को अरहर दाल का अधिकतम दाम एक सौ छप्पन रुपये प्रति किलो था, जो दो जनवरी दो हज़ार चौबीस को दो सौ दस रुपये हो गया है। इसी तरह दो जनवरी दो हज़ार चौबीस को मूंग दाल का अधिकतम दाम एक सौ अस्सी रुपये प्रति किलो है, जबकि दो जनवरी दो हज़ार तेईस को एक सौ बावन रुपये था, यानी अट्ठाईस रुपये प्रति किलो की वृद्धि हो गई है। ये तो सरकारी आंकड़ा है, असल में दाम तो इससे कहीं ज्यादा है। Bureau report, Market Times T V.